हेलो गाइस, मेरा नाम है गुलाम गौस, आप देख रहे हैं Tech Simple. तो आज इस video में हम एयरटेल फाइबर और जियो फाइबर का जो 999 वाला जो प्लान है उसका हम कंपैरिजन करेंगे। एक में आपको 200 एमबी पर सेकंड देखने के लिए मिलता है इंटरनेट और एक में आपको 150 यानी 150 के आसपास आपको देखने के लिए मिलता है। और दोनों में क्या-क्या मिलता है और दोनों में से कौन सा बेस्ट है एंड में आपको पता चल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एयरटेल की बात करेंगे। यहाँ पे आपको 999 में जीएसटी भी 18% देना पड़ेगा, जो कि 1180 के आसपास इसका फाइनल प्राइस आएगा एक महीने के लिए। ये हम आपको मोटा मोटी बता देते हैं। दोनों का प्राइस सेम होगा क्योंकि 999 आपको देखने के लिए मिलता है और उस पर आपको जीएसटी देना पड़ेगा 18% दोनों में। तो ये आपको हम प्राइस बता दिए। और सबसे पहले हम एयरटेल की तरफ चलते हैं और इसमें आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलता है ये आपको बता देते हैं। सबसे पहले 200 एमबी पर सेकंड के हिसाब से इंटरनेट आपको इसमें देखने के लिए मिलेगा, जो कि अनलिमिटेड कहते हैं, लेकिन 3300 जीबी जो है पर मंथ का कोटा होता है। 3300 जीबी जैसे कि आप एक महीना में आप 3300 जीबी खर्च कर पाएंगे। उसके बाद आपको लैंडलाइन से कॉलिंग करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आप अपने घर में आर जी फोर्टी इलेवन जो केबल आता है उसकी मदद से आप राउटर में कनेक्ट करके उस टेलीफोन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। OTT की बात करें तो यहाँ पे आपको बहुत सारा OTT देखने के लिए मिलता है, जैसे कि आपको इसमें अमेज़न प्राइम देखने के लिए मिलता है, डिज्नी प्लस हॉटस्टार देखने के लिए मिलता है और एयरटेल एक्सट्रीम के अंदर में और भी 14 से लेकर के 15-16 एप्लीकेशन आते हैं, ये आपको OTT देखने के लिए मिलता है। लगभग मान लीजिए कि 17-18 OTT आपको देखने के लिए मिल जाएगा इसमें, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार और अमेजन प्राइम भी आपको देखने के लिए इसमें मिलता है। अमेजन प्राइम जो है सिर्फ एक साल के देखने, एक साल के लिए देखने के लिए मिलेगा। बाकी जो जैसे कि एयरटेल एक्सट्रीम वाला है वो सब आपको लॉन्ग टाइम के लिए देखने के लिए मिल सकता है, ठीक है। इसमें आपको टीवी चैनल्स देखने के लिए नहीं मिलता है, जिससे कि आप जो चैनल्स होते हैं डीटीएच वाला वो आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है। तो आपको सिर्फ 200 सौ एमबी पर सेकंड इंटरनेट देखने के लिए मिल जाता है और 16-17 OTT का सब्सक्रिप्शन देखने के लिए मिलता है, जो कि उसी से आप काम चला सकते हैं। लेकिन फिर भी जिनको टीवी लगाना है उनके लिए ये प्लान नहीं है। और यहाँ पे लैंडलाइन का कॉलिंग देखने के लिए मिलता है। बात करें जैसे कि हम जियो फाइबर की, तो यहाँ पे बहुत सारा एडवांटेज है जियो का, और लेकिन कुछ डिसएडवांटेज भी है। सबसे पहले जो आपको स्पीड मिलेगा वो 150 एमबी पर सेकंड की स्पीड से आपको यहाँ पे स्पीड देखने के लिए मिलता है। इसका भी लिमिटेशन 3300 जीबी तक आप कह सकते हैं। उसके बाद इसमें आपको जियो ज्वाइंस की तरफ से कॉलिंग का ऑप्शन मिल जाता है। तो इसमें एक फ़ायदा यही है कि जैसे कि आपको लैंडलाइन से कॉलिंग करने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्ट आप मोबाइल में जियो ज्वाइंस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए और उसी से आप कॉलिंग कर सकते हैं। तो ये एक प्लस पॉइंट है इनका। और इसमें आपको OTT भी देखने के लिए मिल जाता है, जो कि लगभग 14 OTT आपको देखने के लिए मिलेगा इसमें। और OTT का यहाँ पे आप लिस्ट देख सकते हैं, इसमें आपको अमेजन प्राइम देखने के लिए मिलता है। और यहाँ पे जियो ने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि हम एक साल के लिए जो है अमेजन प्राइम दे रहे हैं, बाकी का पता नहीं है, ठीक है। तो बाकी इसका मतलब कि आप रिचार्ज जितना कराएंगे उतना देर तक ये चलेगा। एक फ़ायदा ये है इसमें कि आपको इसमें फोर के सेटअप बॉक्स मिलता है, जिसमें आपको 550 टीवी चैनल्स आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि इंटरनेट के थ्रू ही चलेगा, इसमें सैटेलाइट से नहीं चलेगा। और एक महीने का प्लान जैसे कि लेते हैं तो आपको ग्यारह सौ अस्सी रुपये जी एस टी इंक्लूड करके आ जाता है। उसके बाद आपको 1500 इंस्टॉलेशन का चार्ज लग जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। तो एक महीने का प्लान लेने में नुकसान है, तो आप मिनिमम जो है 3 महीने का प्लान दोनों में से आप ले सकते हैं।
तीन महीने का प्लान लेंगे तो पैंतीस सौ छत्तीस रुपये जो है निकल के आता है, जो कि आपको इंटरनेट भी देखने के लिए मिल जाता है, फोर के सेटअप बॉक्स भी देखने के लिए मिल जाता है। और एयरटेल की बात करें तो उसमें भी आपको इंटरनेट और राउटर सब फ्री आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे कि आप तीन महीने के लिए लगवाना चाहते हैं तो आपको पैंतीस सौ छत्तीस रुपये दे देना होगा, आपके घर में तीन महीने के लिए इंटरनेट इंस्टॉल हो जाएगा। अब आते हैं हम स्पीड की तरफ में। देखिए एयरटेल जो है टीवी यहाँ पे नहीं दे रहा है, लेकिन स्पीड दो सौ एम बी पर सेकंड दे रहा है, ठीक है। लेकिन जियो जो है डेढ़ सौ एम बी पर सेकंड दे रहा है। डेढ़ सौ एम बी स्पीड कम नहीं होता है, बहुत ज़्यादा होता है। और एयरटेल में जैसे कि आपको पचास एम बी और एक्स्ट्रा स्पीड चाहिए तो अब तब आपके लिए एयरटेल सही रहेगा। बात करें जैसे कि आप कितना डिवाइस इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, देखिए बहुत हाई स्पीड से इंटरनेट है, दो सौ एम बी कम नहीं होता है, बहुत होता है। तो इसमें आप दस पंद्रह डिवाइस को स्मूथली चला सकते हैं, बहुत ज़्यादा हाई स्पीड है ये। और इसी में जैसे कि हम बात करते हैं जियो का, तो जियो में थोड़ा सा डिवाइस को कम कर दीजिए, जैसे कि आप चार पाँच डिवाइस को कम कर दीजिए एयरटेल के मुकाबले में, लेकिन फिर भी 10 डिवाइस को कैपेसिटी के हिसाब से अगर देखा जाए तो 10 डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए डेढ़ सौ एम बी पर सेकंड काफ़ी है, और 10-15 डिवाइस को कंट्रोल करने के लिए दो सौ एम बी पर सेकंड काफ़ी है। तो आपके घर में जैसे कि टीवी है, लैपटॉप है, स्मार्टफोन है, टैबलेट है, ये सब जितने भी डिवाइस जो चलते हैं, जैसे कि सीसीटीवी कैमरा भी आजकल आप वाईफाई से चला सकते हैं, तो ये सारे चीज़ को आप कनेक्ट करके राउटर से रख सकते हैं। राउटर का जो कैपेसिटी होता है वो लगभग चौंसठ डिवाइस तक का होता है कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में आप 32 डिवाइस को कनेक्ट कर सकते हैं और 5 गीगाहर्ट्ज़ में जो है 32 डिवाइस को कनेक्ट कर कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों मिला करके चौंसठ डिवाइस को आप कनेक्ट कर सकते हैं टोटल। बात करें रेंज की तो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में ज़्यादा रेंज मिलेगा आपको, 5 गीगाहर्ट्ज़ में आपको कम रेंज मिलेगा। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में ज़्यादा रेंज तो मिलता है लेकिन स्पीड आपको कम मिलेगा, लेकिन 5 गीगाहर्ट्ज़ में आपको शॉर्ट रेंज मिलता है लेकिन स्पीड आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। जैसे कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ उनके लिए है, जैसे कि फर्स्ट फ्लोर पे आपका राउटर लगा हुआ है तो आप थर्ड फ्लोर पे, फोर्थ फ्लोर पे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जिस फ्लैट में आपने लगा करके रखा है राउटर को, उसमें आप 5 गीगाहर्ट्ज़ का इंटरनेट को इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी काफ़ी स्पीड से जो है आपका 5 गीगाहर्ट्ज़ चलेगा। आप दोनों को स्प्लिट भी कर सकते हैं और फोर, टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ को अलग रख सकते हैं, 5 गीगाहर्ट्ज़ को अलग रख सकते हैं, दोनों का पासवर्ड सेपरेट भी आप रख सकते हैं। ये जैसे कि आप चाहते हैं कि 2.4 गीगाहर्ट्ज़ या 5 गीगाहर्ट्ज़ एक ही रहे और जिनका डिवाइस जो सपोर्ट करे वही कनेक्ट हो, तो आप दोनों का पासवर्ड एक भी रख सकते हैं। अब जैसे कि बात करें कि कौन सा सिम रजिस्ट्रेशन करने के लिए दिया जाना चाहिए, तो आप जैसे कि एयरटेल का है तो ज़रूरी नहीं है कि आप एयरटेल का ही सिम आप इसमें देंगे, आप जियो का भी दे सकते हैं, किसी वोडाफोन आइडिया कुछ भी दे सकते हैं। उसी तरह से जो है जियो में भी जो है आप किसी भी सिम को दे सकते हैं, एयरटेल को दे सकते हैं, वोडाफोन को दे सकते हैं, आइडिया को दे सकते हैं, किसी भी सिम को आप दे सकते हैं। तो उनके लिए आप रजिस्टर करने के लिए कोई भी एक सिम आपका लगेगा, ठीक है। और डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो एक आधार कार्ड आपका लगेगा, किसी भी स्टेट का होगा चलेगा। पिंग की बात करें, बहुत लोग जैसे कि गेम खेलना पसंद करते हैं, जैसे कि फ्री फायर हो गया, बी जी एम आई हो गया, इस टाइप का गेम में क्या होता है कि जैसे कि पिंग हाई जाने की वजह से कभी-कभी क्या होता है कि गेम में बहुत ज़्यादा लैग देखने के लिए मिलता है। तो पिंग यहाँ पे एयरटेल में, एयरटेल का हम इस्तेमाल कर रहे हैं तो एयरटेल का हम बता सकते हैं, यहाँ पे लगभग आपको जो है 10 से लेकर के 20 के बीच में पिंग मिलेगा और टी डी एम में। और नॉर्मल जैसे कि क्लासिक वाला गेम आप प्ले करेंगे तो 50 से लेकर 60 तक आपका इसमें देखने के लिए मिलता है पिंग।
और जियो का भी पिंग लगभग सेम रहता है, बहुत ज़्यादा पिंग नहीं जाता है। पिंग के मामले में लोकल से आपको बेहतर ये देखने के लिए मिल जाता है। शिफ्टिंग की बात करें, जैसे कि एक जगह से दूसरे जगह जाना है, आपने इंस्टॉल करवा दिया है, काफ़ी परेशान है आप, तो शिफ्टिंग भी जैसे कि आप कॉल करेंगे कस्टमर केयर को तो वो फाइबर वाले टीम को कॉल करके आपको रीलोकेट करवा देंगे, तो उसके लिए भी आपको टेंशन नहीं लेना है। दोनों में ये चीज़ फैसिलिटी अवेलेबल है। बात करें इंस्टॉलेशन की, तो देखिए सबसे पहले एयरटेल हो या जियो हो, दोनों को आप ऑफिशियल वेबसाइट से जा कर के जो है, आप जैसे कि आप इंटरनेट चलाना चाहते हैं, जानते हैं, तो दोनों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जा करके फाइबर वाले सेक्शन में जा करके आप अपना नाम और नंबर वहाँ पे जैसे ही सबमिट करेंगे, आपको खुद कंपनी की तरफ से कॉल आएगा, आपसे पूछा जाएगा कि कहाँ इंस्टॉल करवाना है, कौन सा प्लान आपको इंस्टॉल करवाना है। काफ़ी ईजी है। और फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो एयरटेल ऑफिस में आप चले जाएंगे या जियो ऑफिस में चले जाएंगे, वहाँ से भी आप करवा सकते हैं, या आप कस्टमर केयर से भी बात कर सकते हैं वन टू वन पे या वन नाइन एट पे, कहीं पे भी आप बात करके इस चीज़ को लगवा सकते हैं। बहुत जगह आपने देखा होगा एयरटेल एक्सट्रीम फाइबर का, जैसे कि पोल हो गया, कहीं कहीं दीवार पे भी या कहीं पर्ची बढ़ते हुए रहता है, तो वहाँ से भी वेंडर का नंबर रहता है, लोकल वेंडर का, वो लोग काफ़ी फास्ट लगाते हैं। तो ये भी एक प्रोसेस है जिससे आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। हमने आपको चार प्रोसेस बताया है, जो भी आपको अच्छा लगता है उस प्रोसेस को फॉलो करके आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। फाइनली अगर हम ओपिनियन की तरफ आते हैं तो देखिए दो तीन बहुत मेजर चीज़ है जो कि हम इस video में बताएंगे आपको। सबसे पहले देखिए, अगर ज़्यादा स्पीड चाहिए तो आप एयरटेल को यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं सेम प्राइस में, लेकिन आपको अगर चैनल चाहिए 550 चैनल एक्स्ट्रा चाहिए तो आप जो है जियो को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको फोर के सेटअप बॉक्स मिलता है जिसमें आपको 550 चैनल देखने के लिए मिलता है। स्पीड कम है तो ये फैसिलिटी आपको इसमें देखने के लिए मिलता है, तब आप जियो की तरफ जा सकते हैं। पचास एम बी का डिफरेंस है, लेकिन आपको बहुत सारे चैनल एक्स्ट्रा देखने के लिए मिल जाता है। तो यही था इस video में, हमने पार्ट बाय पार्ट करके आपको समझा दिया कि किसमें क्या चीज़ देखने के लिए मिलता है, तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि दोनों में से आपके लिए कौन सा बेहतर रहेगा। आशा करते हैं video आपको अच्छा लगा होगा।